असलालेकुम जी आज आपने की बनाने जा रहे हैं बहुत इची रस्पी क्विक सालन है भूक लगी है घर पर कुछ चीज नहीं है तो आप अंडों के साथ माल सकते हैं अंडे हर के घर में होते हैं तो मैं यहां पर 10 अंडों का अस्तमाल करीन को मैंने बॉइल कर लिया था और इसके बाद जो निक्स काम आपने करना है उस पर आप इस्तीके से कट्स लगा लेते हैं और यह बहुत सिंपल सी रेस्पी है इसका नाम एक आप में बहले बता दती हूं इस एग मसाला करी है तो सिंपल सा है अंडा है इसको बॉल कर लेने के बाद कट्स लगा लिए इस पर लगाएंगे लाल मिर्चा का पावडर हाफ टीस्पून है मेरे पास हल्दी 1 फोर्थ ट हाफ टीस्पून है मतलब के बहुत भर कर नहीं है लेवल डी है ठीक है अब आपने इन कुछी तरह एग्स को कवर करना है इसके साथ में और फिर आपको दिखाते है नेक्स टेप मुकंबर लिखी हुई रेस्पी के लिए यूच्यूब की वीडियो के नीचे चेक करें या फिर वीडियो के ऊपर लिंक को चेक करें जो के आपको सीधे मेरे वेबसाइट कुक्विद्वाइजा.net पर ले जाएगा अब आप एक कडाई लेंगे और इसमें आप तेल गरम करेंगे वन थर्ड कप जितना तेल है मेरे पास और जो हमारे पास यहां पर अंडे हैं इन्हें आपने लो तो मिडियम फ्रेम पर रखकर सम्चा सिलाते रहें बीश में और इसको यहां पर हम एक से दो मिनट के लिए अब इस में निकाल करके अप एक लेडा प्लेत निले रखक और धी रखक जेस बढूशा को अब इसमें बदाने रखकों निच करेंगे तो आप आप इसमें डालेंगे वन टीश्पून भरेकर जिरा है हरी मिर्च बीश में जाएंगी 2 अदर्ट में इनको फाइनली चॉप लिया था, प्याज आप इसमें डालेंगे 2 दनम्याने साइज की इसे ज्राइन कर लें इंटी एक आप देखेंगे यह बहुत जल्दी रेस्की प्यार होती है और इसका जाइसा भी बहुत लिखाता है, अ प्याव दरा को ताकि जो इसका अच्छा सा कच्छा पन फटम हो जाए और हलका सा इसका कलर भी जो है आप देखिंगे की चेंज हो जाता है तो यह के इसे यह पर प्राइ कर लेते हैं हाई फ्लेम पर और आपको दिखाते हिसमें और कॉन से नसाली जाए जाएंगे तो यह बिल्कुल सेटल हो जाता है तो इसका उच्छना भी बंद हो जाता है अब आप इसमें आट करेंगे जो के मसाले है वो है धनिया पाउडर 2 टी स्पून हल्दी 1 टी स्पून है नमक 1 टी स्पून डाल रही हूँ आप मिर्चें कम यह जाता अपने जाटे लिग दाबिक कर सकते है ठीक है ना गरम मसाला यह मेरा हो न रहाफ ती स्पून पिसी वी लाव मिर्चें में अटाल रही हूँ 1 अ 1 फ ती स्पून हो बें है और जाती है कसूरी में थी इससे आप मसल के डालते है इससका जाएका बहुत अच्छा आता है साथि में बीच में जाएगा ट अब टीस्पून लेवल है और बीश में जाती है कसूरी में थी इसे आप मसल कर डालते हैं इसे इसका जाएका बहुत अच्छा आता है साथ में बीश में जाएगा टमाटो केचप वही जो हम चिप्स बैगर जगारा के साथ साथ सर्फ करते हैं छे टेबल स्पून है मेरे पास यहां पर और दो दर्माइने साइज के टमाटो है जिने मैंने ग्राइंड कर लिया था इंटूर पेस्ट और वो चला था ठीक है यह तमाम चीजों को अच्छे से यहां पर मिक्स करते हैं और हाई प्लें पर इस मिसाले को यहां पर थोड़ा सा भूलेंगे एक से दो मिनट के लिए तमचा से लाते हैं यह को चीज में लगे ना और उसके बाद को दिखाते हैं अब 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 इसमें जो है अड़ करेंगे पानी, मेरे पास वही जिसमें मैंने ग्राइंड किया था मैं इसमें पान जाल जीँए यह को चीज दाया ना हो तक्रीबन एक ग्लास पानी है उसमें इसको चैसे मिक्स करते हैं और फिर आप इसे कवर करेंगे और लो टू मीडियम पर रखकर बिल्कुल इसको आपकने दें ताकि जितने भी मसाले वो पक जाए और कोई चीज बिच में जो है मसाले मिर्ची वगरा कची न रह जाए तो लो सर्फस पर आ रहा है ठीक है और यह देखनें कितना गारास का मसाला बनता है अब इसमें जो है हम आड करेंगे जो के हमारे हमने एक्स मसाले में फ्राइड किये थे तो तमाम एक्स को बिच में डाल लेते है ठीक है इसे मिक्स करते हैं बिच में आप देखरें कि इतना मसाला है कि माशला आप इसके अंदर में अगर चाहें तो आठ दस अंडे और कर सकते हैं तो यहां पर यह कर लेने के बाद इसमें आप आदे कि आप जितना पानी और डालेंगे इसे कवर कर दें और मीडियम फ्लेम पर रख कर इसको तीन से चार मिनट मजीद और देंगे ताकि यह जो पानी है अच्छे से दोबारा खुश्क हो जाए तेल सर्फस पर आजाए और उसमें यह है कि जो मसालें वो अच्छे से जो अंडे के कट्स हैं उस तक जो है अंदर तक तो यह कि इसको यहां पर थोड़ी से को कर लोते हैं और यह आपको दिखाते हूं यहां पर जो हैं अंड़य बिल्कु रिष में जार मूझ में तो यहां तो देखले मुष्कोर थास अंडें बहुत ही टाल सकते हैं तो यह हैं ज़्छे पलता कि देखलें टालेंगे ऍब esperar 2 इसे मिक्स करते हैं इची तरह और तो इसे करते हैं डिशार इसी किसे आप बनाते हैं यह बहुत ही मज़दार बनता है आप ठ्राय करके देखिएगा और इसको अब सर्फ अगर आप चाहें चावलों के शुकीन है तो आप इसको चावलों के साथ में भी खा सकते हैं कोई हार रिटन रेस्पी इंग्लिश में आपको मिलती है वो है मेरी वेबसाइट पर इसको कितवाइजार.net पर उमीद है आप लोगों ने मेरी आप भी डाउन्लोड कर ली होगी जो के फ्री है तो जुरू बनाईगा आप तैको कैसा लगा तो आम ही आद रखें और थेंक्यू